जय हिंद फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Pramod sir Varanasi में। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम लोग कवर करने वाले हैं उत्तर प्रदेश स्पेशल, और उत्तर प्रदेश स्पेशल बिल्कुल डिस्ट्रिक्ट वाइज कवर कर रहे हैं। और अभी तक इस पर हमने दो वीडियो अपलोड कर दिया है। सबसे पहला वीडियो था वाराणसी का इतिहास और दूसरा वीडियो था आजमगढ़ का इतिहास। अगर आपने उस वीडियो को नहीं दिया देखा है तो वीडियो का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, उसको आप चेकआउट करके वहाँ से देख सकते हैं। ज़बरदस्त तरीके से हमने वहाँ पर समझाया है और वहाँ से आप देख लेंगे तो पूरा वहाँ से जितना क्वेश्चन बनता है, चाहे वाराणसी से, आजमगढ़ से, सब कुछ आपका कवर हो जाएगा। तो आज की वीडियो में मिर्जापुर के इतिहास को जानने वाले हैं, यानी जो भारत का मानक समय होता है, इंडियन स्टैंडर्ड टाइम, यहीं से ही निर्धारित किया गया है। और साथ ही साथ जो है मिर्जापुर का इतिहास, मिर्जापुर की स्थापना, मिर्जापुर का नामकरण कैसे हुआ था, तमाम चीज़ों के बारे में बात करेंगे। तो आपके एग्जाम में यहाँ से डेफिनेटली क्वेश्चन बनते हैं, तो वीडियो के एंड तक आप लोग जरूर बने रहिएगा। लास्ट में हमने एक क्वेश्चन भी रखा है, आपको इस क्वेश्चन का आंसर भी देना है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को। फ्रेंड्स, आपको बता दें, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ ही साथ बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिएगा, ताकि जब भी कोई वीडियो अपलोड करें सबसे पहले इसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो मिर्जापुर के मैप को देखते हैं और सबसे ऊपर जो है सबसे पहला क्वेश्चन बनता है कि मिर्जापुर किस नदी के तट पर बसा हुआ है। तो मिर्जापुर गंगा नदी के तट पर बसा है। और जो ये आप लाइन देख रहे हैं, ठीक है, ये लाइन आपको जो दिख रही एक गंगा नदी है, यानी गंगा रिवर है, और यहीं से गुजरती है। तो पहला क्वेश्चन यहीं से तैयार हो जाता है कि मिर्जापुर किस नदी के तट पर है, तो यह गंगा नदी के तट पर है। चलिए आगे चलते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन है यहाँ पर थियरी सेक्शन का, मिर्जापुर, मिर्जापुर मंडल है और इस मंडल में कितने जिले आते हैं। मिर्जापुर मंडल है और इस मंडल में कितने जिले आते हैं, तो आपको याद रखना है मिर्जापुर मंडल में तीन जिले आते हैं। कौन कौन से? एक मिर्जापुर खुद आता है, दूसरा सोनभद्र और तीसरा भदोही। तो मिर्जापुर मंडल में तीन जिले हो गए, मिर्जापुर, सोनभद्र, भदोही। अब बात आती है मिर्जापुर का नामकरण आखिर कैसे हुआ था। तो यह दो शब्दों से इसका नामकरण हुआ था, पहला अमीर शब्द और दूसरा जाद। और पर्सिया में अमीर जादा को मोरजा कहा जाता है, ठीक है। इन्हीं दोनों के नाम, इन्हीं दोनों के संयुक्तांशन से पर्सिया में इसे अमीर जादा कहा जाता है और इसी अमीर जादा को मोरजा कहा गया, ठीक है। पर्सिया में इसी अमीर जादा को क्या कहा गया? मोरजा कहा गया। और इसी से अपभ्रंश यानी परिवर्तित, परिवर्तित होकर इसी का नामकरण जो है मिर्जापुर कर दिया गया, ठीक है। यही चीज़ रहा यहाँ पर मिर्जापुर का इतिहास कि मिर्जापुर जो है दो शब्दों से बना, एक तो पहला अमीर और दूसरा जाद। और पर्सिया में इसे अमीर जादा को मोरजा कहा जाता है, ठीक है। इसी अमीरजादा को पर्सिया में मोरजा कहा जाता है। और मोरजा जब आगे अपभ्रंश हुआ, इसमें विकृत रूप हुआ, तो आगे चल के क्या हुआ, मिर्जापुर बन गया, ठीक है। और उसी समय मिर्जापुर शहर को बसाने का काम किसने किया था? 1735 ईस्वी में लॉर्ड मर्क्यूरियस वेलेस्ले ने बसाया था। याद रखिएगा, 1735 में लॉर्ड मर्क्यूरियस वेलेस्ले ने मिर्जापुर शहर को बसाया था। तो यहाँ से तीन चार चीज़ें आपको कंफर्म हो गई कि मिर्जापुर किस नदी के किनारे बसा हुआ है, मिर्जापुर गंगा नदी के तट पर बसा हुआ है, मिर्जापुर मंडल में कितने जिले आते हैं, मिर्जापुर मंडल में तीन जिले आते हैं, कौन-कौन से, मिर्जापुर, सोनभद्र, भदोही। मिर्जापुर का नामकरण किसने किया था, यानी किसने शहर बसाया था, तो लॉर्ड मर्क्यूरियस वेलेस्ले ने बसाया था 1735 ईस्वी में। याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है। आगे चलते हैं, मिर्जापुर में जो इसकी साक्षरता दर यानी लिटरेसी रेट की बात करें तो अड़सठ पॉइंट अड़तालीस है, ठीक है, यानी sixty eight point four eight percent है यहाँ की साक्षरता दर। लिंगानुपात यहाँ पर कितना है, 903 है, ठीक है, यहाँ पर जो सेक्स रेशियो है 903 है। वहीं पर विंध्याचल पर्वत भी यहीं पर है और यह कहाँ पर है, बहुत ज़्यादा पूछा जाता है एग्जाम में। विंध्याचल पर्वत उत्तर प्रदेश के किस जिले में है, तो विंध्याचल पर्वत उत्तर प्रदेश के मिर्जापुर जिले में है। फ्रेंड्स, जो इस प्रकार के जीके हम कवर कर रहे हैं बिल्कुल जो है जिले वाइज आपके लिए बहुत हेल्पफुल साबित होगा, क्योंकि जितने भी क्वेश्चन बन सकते हैं आपको एक ही वीडियो मिल जाएगा। जैसे मिर्जापुर से जितने इतिहास के क्वेश्चन हैं, जितने ट्रेडिशनल जीके क्वेश्चन हैं और ओडीओपी से जितने क्वेश्चन होते हैं, आपको कहीं भटकने की जरूरत नहीं, एक ही वीडियो में सब कुछ समाहित रहेगा। तो इसी प्रकार हर जिले को हम कवर करेंगे। चलिए, यहाँ पर विंध्याचल पर्वत आया है तो यहाँ पर एक चीज़ और देख लेते हैं। यहीं पर विंध्याचल धाम भी है और यहीं पर त्रिकोण परिक्रमा भी है। त्रिकोण परिक्रमा में क्या है, यहाँ पर अष्ट, अष्टभुजा धाम भी है और विंध्याचल मंदिर है और साथ ही साथ क्या है, काली खोह मंदिर है। तो इन तीनों मंदिरों को अच्छे से याद रखिएगा, इन्हीं तीनों मंदिरों को त्रिकोण परिक्रमा कहा जाता है। अगला पॉइंट है नॉर्थ में गंगा, ठीक है, यानी उत्तर में गंगा के कछारी मैदान का हिस्सा है और साउथ में विंध्य पर्वत की कुछ पहाड़ियां हैं। इसको भी अच्छे से याद रखिएगा, जो नॉर्थ वाला पोर्शन है यहाँ पर गंगा का कछारी मैदान है और साउथ एरिया की बात करें यानी साउथ यानी दक्षिण में विंध्य पर्वत की कुछ पहाड़ियाँ हैं। और यहाँ पर पिंक स्टोन पाया जाता है, यानी मिर्जापुर में ही पिंक स्टोन पाया जाता है, यानी गुलाबी पत्थर पाए जाते हैं। और इन गुलाबी पत्थरों का प्रयोग कहाँ पर किया जाता है और कहाँ पर किया गया, जैसे आप देखेंगे अशोक के काल में जो स्तंभ लेख बने वहाँ पर गुलाबी पत्थरों का ही प्रयोग किया गया था। तो अगर क्वेश्चन बने कि अशोक के काल में बने स्तंभ लेख किस पत्थरों से निर्मित किए गए थे, तो गुलाबी पत्थरों से यानी पिंक स्टोन से निर्मित किए गए थे। वहीं पर जो अयोध्या में राम मंदिर बना, राम मंदिर यहाँ पर बना, इसमें भी पिंक स्टोन का प्रयोग किया गया, ठीक है। और राम मंदिर से जितने क्वेश्चन बन सकते हैं आगे हम और कवर करेंगे, जो नेक्स्ट डिस्ट्रिक्ट आएगा, ठीक है, उसमें कवर करेंगे। चलिए नेक्स्ट पे यहाँ चलते हैं। विंध्याचल धाम हो गया, यहाँ पर त्रिकोण परिक्रमा हो गई यानी अष्टभुजा धाम और विंध्याचल मंदिर, काली खोह मंदिर, बहुत यहाँ पर सब लोग काफ़ी लोग गए होंगे। चलिए आगे चलते हैं। यहाँ पर आता है नेक्स्ट टॉपिक हम लोग का, जो भारत का जो मानक समय है, इंडियन स्टैंडर्ड टाइम, जो भारत का मानक समय है साढ़े बयासी डिग्री, यहीं से तय किया गया। और बिल्कुल यहाँ पर आप देखेंगे तो जाके अगर देखेंगे तो बिल्कुल इस प्रकार यहाँ पर डिजाइन किया गया है, ठीक है। लॉन्गिट्यूड यहाँ पर और डिस्कवर्ड बाई, ठीक है, यहाँ पर सब कुछ अच्छे से दिया गया है। इसको जब आप पढ़ेंगे तो आप, चलिए आगे यहाँ पर देखते हैं। चलिए भारतीय मानक समय, भारतीय मानक समय पहला होता है आईएसटी। क्या है? आईएसटी, जो हम लोग समय देखते हैं इसमें जो है इसका निर्धारण कहाँ से होता है? मिर्जापुर से होता है। अब आईएसटी का अगर फुल फॉर्म आपसे पूछे तो इंडियन स्टैंडर्ड टाइम होता है। क्या होता है? इंडियन स्टैंडर्ड टाइम, यानी भारतीय मानक समय। और भारतीय मानक समय की जो गणना है यह उत्तर प्रदेश के मिर्जापुर में स्थित एक घंटा घर है और वहीं पर अमरावती चौराहा है, उसी अमरावती चौराहे से इसका साढ़े बयासी डिग्री पूर्वी देशांतर के आधार पर इसका भारतीय मानक समय का निर्धारण किया गया। और एक करंट से रिलेटेड चीज़ है कि यहाँ अमरावती, अमरावती चौराहे का नाम जो है वो बदल दिया गया है। अमरावती चौराहे का नया नाम क्या कर दिया गया? अटल चौराहा कर दिया गया है। इसको भी अच्छे से याद रखिएगा, अमरावती चौराहे का नया नाम क्या किया गया है जो मिर्जापुर में है, यह अटल चौराहा किया गया है। दूसरा पॉइंट बनता है कि भारतीय मानक देशांतर रेखा कितने राज्यों से होकर गुजरती है। जितने क्वेश्चन करवा रहे हैं सभी से क्वेश्चन पूछे जाते हैं एग्जाम में। भारतीय मानक देशांतर रेखा कितने राज्यों से होकर गुजरती है? पांच राज्यों से होकर गुजरती है। भारतीय मानक देशांतर रेखा कुल पांच राज्यों से होकर गुजरती है। कौन कौन से राज्य हैं इसको याद कर लीजिए। यहाँ से क्वेश्चन यूपी ट्रिपल एस सी का फेवरेट टॉपिक है, जरूर पूछा जाता है। और इसके पहले जो बीडीओ का पेपर हुआ था यहाँ से एक प्रश्न पूछा गया था। उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, ओडिशा और आंध्र प्रदेश, यानी भारतीय मानक देशांतर रेखा भारत यहाँ पर भारत के पांच राज्यों से होकर गुजरती है। कौन कौन से राज्यों से? उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, उड़ीसा और आंध्र प्रदेश। इन पांच राज्यों से भारतीय मानक देशांतर रेखा होकर गुजरती है। और उत्तर प्रदेश के मिर्जापुर में भारत का मानक भूमध्य रेखा साढ़े बयासी डिग्री पूर्वी, जिसे मानक भूमध्य रेखा के रूप में यहाँ पर किया गया, और यह देश के दो बराबर भागों में काटती है, ठीक है। और यहाँ पर देखिए दो पॉइंट जो बार बार पूछे जाते हैं, और क्या कौन से पॉइंट है? देशांतर रेखा की कुल संख्या अगर पूछे आपसे तो देशांतर रेखा की कुल संख्या 360 है। कितनी है? देशांतर रेखा की कुल संख्या 360 है। वहीं मानक ग्लोब पर अक्षांशों की संख्या कितनी है? अक्षांश एक है। कितने हैं? अक्षांश एक सौ उन्यासी है और देशांतर रेखा 360 है। ये दोनों क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, इनको भी अच्छे से याद रखिएगा। देशांतर रेखा कुल कितनी है? 360 है और ग्लोब, मानक ग्लोब पर अक्षांशों की रेखा कितनी है? एक सौ उन्यासी है। चलिए आगे चलते हैं और आगे चलने से पहले यहाँ पर एक बार इसको क्विक रिवीजन कर लेते हैं ताकि इसी वीडियो में याद हो जाए। भारतीय मानक समय की बात करें यानी आईएसटी की बात करें, इसका फुल फॉर्म क्या है? इंडियन स्टैंडर्ड टाइम है। या भारतीय मानक समय की गणना उत्तर प्रदेश के मिर्जापुर के घंटाघर अमरावती चौराहे और जिसका नाम अटल चौराहा कर दिया गया है, वहीं से साढ़े बयासी डिग्री पूर्वी देशांतर के आधार पर इसका मानक तय किया गया है। और भारतीय मानक देशांतर रेखा कितने राज्यों से होकर गुजरती है? कुल पाँच राज्यों से होकर गुजरती है। कौन कौन से राज्य हैं? उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, उड़ीसा और आंध्र प्रदेश। वहीं पर देशांतर रेखा कुल कितनी होती है? 360 होती है। और मानक ग्लोब पर अक्षांशों की रेखा कितनी होती है? कुल एक सौ उन्यासी होती है। तो इसको भी आप अच्छे से पढ़ सकते हैं। देखिए यहाँ पर आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं इसका, यहाँ से आप पढ़ सकते हैं। चलिए आगे चलते हैं हम लोग अगले सेगमेंट पर। अगला सेगमेंट है तारकेश्वर महादेव मंदिर, ठीक है, यानी मिर्जापुर में और कौन-कौन से मंदिर हैं इसको भी देख लेते हैं, कौन-कौन से पर्यटन स्थल हैं। तो तारकेश्वर मंदिर है और सीता कुंड है और अड़गड़ानंद जी महाराज का आश्रम भी है, यहीं पर है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, तारकेश्वर महादेव मंदिर, सीता कुंड और अड़गड़ानंद जी महाराज का मंदिर, ठीक है, आश्रम है। नेक्स्ट है कैमूर वन्यजीव अभ्यारण्य। क्या है? कैमूर वन्यजीव अभ्यारण्य ये कहाँ पर है? मिर्जापुर और सोनभद्र दोनों जिलों में है। याद रखिएगा कैमूर वन्यजीव अभ्यारण्य का एरिया जो है दोनों जिलों में लगता है, मिर्जापुर में भी और सोनभद्र में। कैमूर वन्यजीव अभ्यारण्य की स्थापना की बात करें तो उन्नीस सौ बयासी में यानी 1982 में इसकी स्थापना हुई। और यहाँ पर जो प्रमुख जानवर पाया जाता है, वैसे कई जानवर पाए जाते हैं, लेकिन अगर प्रमुख जानवर की बात करें तो यहाँ पर काला हिरण पाया जाता है। कौन सा? काला हिरण। तो याद रखिएगा कैमूर वन्य जीव अभ्यारण्य मिर्जापुर और सोनभद्र जिले में फैला हुआ है और इसमें कौन सा जानवर प्रमुख रूप से पाया जाता है? तो काला हिरण प्रमुख रूप से पाया जाता है। स्थापना 1982 में हुई। यहाँ पर कई वाटरफॉल भी हैं और वाटरफॉल यहाँ पर जैसे विंडम वाटरफॉल और यहाँ पर आप देख सकते हैं कई वाटरफॉल हैं जो बार बार एग्जाम में पूछे जाते हैं, वही यहाँ पर हम करवा रहे हैं। चलिए सबसे पहला है विंडम फॉल, ठीक है, विंडम वाटरफॉल है और सिद्धनाथ दरी है, सिद्धनाथ दरी झरना है और चूना दरी झरना है, राजदरी है, देवदरी है और लखनिया दरी है। और ये विंडम फॉल बहुत इंपॉर्टेंट है, ये आपको मिलान करने के लिए दे सकता है, ठीक है, तो इसको अच्छे से याद रखिएगा। विंडम फॉल अगर पूछेगा, विंडम फॉल उत्तर प्रदेश के किस जिले में है? मिर्जापुर में है। सिद्धनाथ दरी कहाँ पर है? मिर्जापुर में है। चूना दरी झरना मिर्जापुर में है। राजदरी झरना मिर्जापुर में है और लखनिया दरी पूछे तब भी मिर्जापुर में है, ठीक है। यानी आपको एक साथ याद रखना है इतने क्वेश्चन।
विंडम फॉल, सिद्धनाथ दरी झरना, चूना दरी झरना, राजदरी, देवदरी और लखनिया दरी, ये सभी कहाँ हैं? मिर्जापुर में हैं। चलिए आगे आते हैं जीआई टैग पर। तो जीआई टैग जो होता है जियोग्राफिकल इंडिकेशन होता है, यानी यह किसी विशेष क्षेत्र में या विशेष वस्तु के लिए दिया जाता है। तो उत्तर प्रदेश का जो मिर्जापुर जिला है इसको यहाँ पर किस प्रोडक्ट के लिए जीआई टैग दिया गया है? तो चुनार ग्लेज पॉटरी के लिए जीआई टैग दिया गया है। ठीक है, चुनार ग्लेज पॉटरी के लिए जीआई टैग दिया गया है। वहीं पर वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट की बात करें तो वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट में आप देख रहे हैं, यहाँ पर आपको दिखा दे रहे हैं ये जो कालीन है, कालीन को सेलेक्ट किया गया है, ये वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट में भी इसको सेलेक्ट किया गया है। चलिए यहाँ पर पीतल का उद्योग भी होता है, ठीक है, पीतल का उद्योग भी यहाँ पर है। चलिए अगला है, देश में पहली बार फ्रांस के सहयोग से, देश में पहली बार फ्रांस के सहयोग से उत्तर प्रदेश के मिर्जापुर के दादर कला गांव, एक गांव याद रखिएगा, दादर कला गांव में 75 मेगावाट सोलर एनर्जी प्लांट का जो है लगाया गया। और यह उद्घाटन किसके द्वारा किया गया था? यह उद्घाटन फ्रांस के राष्ट्रपति इमैनुअल मैक्रान और भारत के प्रधानमंत्री पीएम मोदी जी के द्वारा किया गया था। तो यहाँ से डेफिनेटली क्वेश्चन जब यह चर्चा में था तब भी क्वेश्चन बना था, आगे भी क्वेश्चन बनता रहेगा। तो ये क्वेश्चन याद रखिएगा क्योंकि देश में पहली बार फ्रांस के सहयोग से उत्तर प्रदेश के मिर्जापुर में दादर कला गांव, एक गांव याद रखिएगा, दादर कला गांव में कितने वाट का, 75 मेगावाट का सोलर एनर्जी प्लांट लगाया गया और इसका उद्घाटन फ्रांस के राष्ट्रपति इमैनुअल मैक्रान और पीएम मोदी जी के द्वारा किया गया। और मिर्जापुर में क्या चीज़ें प्रसिद्ध हैं? अगर कजरी महोत्सव की बात करें तो कजरी महोत्सव मिर्जापुर में प्रसिद्ध है। तो पूछा जाता है कि क्वेश्चन बार बार पूछा जाता है कि कजरी महोत्सव कहाँ मनाया जाता है? कजरी महोत्सव मिर्जापुर में मनाया जाता है। वहीं पर कर्मा नृत्य की बात करें, ढरकहरी नृत्य की बात करें और चौलर नृत्य की बात करें तो ये सभी नृत्य मिर्जापुर और सोनभद्र जिले में मनाए जाते हैं। तो दोनों अच्छे से याद रखिएगा। ऊपर हमने एक चीज़ बताया है, कैमूर वन्यजीव अभ्यारण्य, ये भी कहाँ पर है? सोनभद्र और मिर्जापुर में फैला हुआ है। और उसमें विशेष रूप से कौन सा जानवर पाया जाता है? काला हिरण। और जो चौलर नृत्य होता है यह किस लिए मनाया जाता है? तो जब अच्छी वर्षा होती है और फसल काटने फसल होने पर, ठीक है, अच्छी वर्षा हो एवं फसल होने पर चौलर नृत्य किया जाता है मिर्जापुर और सोनभद्र में। तो याद रखिएगा कजरी महोत्सव कहाँ मनाया जाता है? मिर्जापुर में। कर्मा नृत्य, ढरकहरी नृत्य और चौलर नृत्य ये सभी मिर्जापुर और सोनभद्र जिले में मनाए जाते हैं। और चौलर नृत्य पूछा जाता है कि किस लिए मनाया जाता है, या अच्छी वर्षा एवं फसल होने पर चौलर नृत्य किया जाता है, ठीक है। और यहाँ पर देख लीजिए जो चुनार का किला है ये भी बहुत प्रसिद्ध है और यहीं पर सोनवा रानी का मंडप भी है, तो इसको भी याद रखिएगा। सोनवा रानी का मंडप उत्तर प्रदेश के किस जिले में है? तो मिर्जापुर में है। याद रखिएगा मिर्जापुर में है सोनवा रानी का मंडप।
फ्रेंड्स, एक ज़रूरी सूचना है यहाँ पर कंप्यूटर ई बुक के रेफरेंस में और यूपी ट्रिपल एस सी के जो नए पैटर्न है, इसी पैटर्न को देखते हुए जितने भी कंप्यूटर के प्रश्न बन सकते हैं सभी को बिल्कुल टॉपिक वाइज यहाँ पर रखा गया है। आने वाले टाइम में junior assistant, stenographer, VPO, forest guard, ETO, x-ray technician के एग्जाम लगे हुए हैं, साथ ही साथ एटीए के। तो इस चीज़ को देखते हुए बिल्कुल अच्छे से इस ई बुक को डिजाइन किया गया है। यहाँ पर आप चैप्टर को देख रहे हैं, सब चैप्टर यहाँ पर रखा गया है। हर एक टॉपिक के बाद आपको पी वाई क्यू क्वेश्चन मिलेगा और पी वाई क्यू क्वेश्चन करने के बाद आपके सारे डाउट क्लियर हो जाएंगे। उसके बाद चाहे जहाँ से आप टेस्ट लगाइए आपके सभी क्वेश्चन सॉल्व होंगे और आप इसको तीन से चार बार पढ़ जाइए, उसके बाद फिर कोई टेस्ट लगाइए, एग्जाम में आप बेहतरीन स्कोर करके अपनी एक सीट पक्की कर सकते हैं। तो इस ई बुक को लेने का प्रोसेस क्या है, जो स्क्रीन पर नंबर दिया जा रहा है nine seven nine three double six one five zero six, इस पर आप हंड्रेड रुपये पेमेंट करके और इस ई बुक को आप परचेज कर सकते हैं। ठीक है, हंड्रेड रुपये पेमेंट करने के बाद आपको स्क्रीनशॉट इसी नंबर पर सेंड करना होगा, ये व्हाट्सएप नंबर भी है। साथ ही साथ जैसे यूपी जीके है, जैसे हम लोग डिस्ट्रिक्ट वाइज यहाँ पर यूपी जीके कवर कर रहे हैं और यहाँ यूपी जीके की हमने ई बुक प्रिपेयर किया है और आने वाले टाइम में जितने भी एग्जाम लगे हुए हैं सभी के लिए यह ई बुक हंड्रेड परसेंट वरदान साबित होगी। इसमें हमने बिल्कुल लेटेस्ट पैटर्न पर आधारित जितने टॉपिक हो सकते हैं सब कुछ यहाँ पर ऐड किया है। यूपी ट्रिपल एस सी के जितने फेवरेट टॉपिक हैं, हर एक टॉपिक के बाद पी वाई क्यू क्वेश्चन देखने को मिलेगा। साथ ही साथ आज तक यूपी ट्रिपल एस सी में जितने प्रश्न Uttar Pradesh जीके से पूछे गए हैं सब कुछ यहाँ पर रखा गया है। तो इसमें एक सौ पच्चीस रुपये इसकी प्राइस है और इसमें दो ई बुक प्रोवाइड की जा रही है। पहला तो Uttar Pradesh जीके है दो की, जो कि दो सौ चौंतीस पेज का है और दूसरी ई बुक है Uttar Pradesh current affair January to June दो हज़ार चौबीस, यानी सिक्स मंथ का करंट अफेयर यहाँ पर दिया जा रहा है। तो दोनों ई बुक अलग अलग है, यानी आपको जैसे Uttar Pradesh जीके है ये आपको अलग दी जाएगी और करंट अफेयर अलग दिया जाएगा। ठीक है, तो इसका प्राइस क्या है, एक सौ पच्चीस रुपया है। इस बुक को लेने का प्रोसेस क्या है, जो स्क्रीन पर नंबर दिया जा रहा है nine seven nine three double six one five zero six, इस पर आपको एक सौ पच्चीस रुपये पेमेंट करने हैं। पेमेंट करने के बाद स्क्रीन शॉट, नाम और डिस्ट्रिक्ट अपना मेंशन कर दीजिएगा। थोड़ी देर बाद आपको इसका ई बुक प्रोवाइड करा दिया जाएगा। तो आज की इस वीडियो में हमने मिर्जापुर के इतिहास को कवर किया और यहाँ पर आप इस टाइप की वीडियो कंटिन्यू देखना चाहते हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें, साथ ही साथ बेल आइकन को भी प्रेस कर लें ताकि जब भी वीडियो अपलोड करें सबसे पहले इसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो फ्रेंड्स, वीडियो कैसी लगी कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा, क्योंकि आपका एक कमेंट और एक लाइक हमें नेक्स्ट वीडियो के लिए मोटिवेट करता है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।